हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel ASR the expert में। और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं निफ्टी मिड कैप 150 इंडेक्स के बारे में। हम जानेंगे किस तरह से इसकी over the year of performance रही है, क्या इसको ट्रैक करने वाला कोई MUTUAL FUND है। बिल्कुल सही, एक ऐसा MUTUAL FUND जो निफ्टी मिड कैप 150 को ट्रैक करता है और उसके अकॉर्डिंगली काम करता है, तो उसको देखेंगे उसकी परफॉर्मेंस किस तरह से रही है। इसको स्टडी करने का एक खास रीजन है क्योंकि इंडेक्स फंड का एक ऑटोनॉमस फंड्स होते हैं जो कि ऑटो मार्केट के रेगुलेशंस के अकॉर्डिंग चलते हैं। मार्केट में जो फंड अच्छा करते हैं वो इसका पार्ट रहते हैं, जो खराब करेंगे उससे बाहर चले जाते हैं। और यहाँ पे फंड मैनेजर की इंटेलिजेंस नहीं चाहिए होती है, एक्सपेंस रेशो कम रहती है, एग्जिट लोड की आपको वो छूट रहती है, बहुत मिनिमल एग्जिट लोड रहता है। और किस तरह से ये पूरी थीम काम करती है, है वो एक समझने का मौका है। तो निफ्टी मिड कैप 150 को समझने की कोशिश करते हैं आज की इस वीडियो में और जानते हैं कौन सा वो MUTUAL FUND है जहाँ पे हम पैसा लगा सकते हैं अगर हम यहाँ पे इंटरेस्टेड हैं तो। और स्टार्ट करता हूँ सीधा चार्ट के साथ में। निफ्टी मिड कैप 150 का अगर आप चार्ट देखते हैं तो मैंने चार्ट को यहाँ पे आपके सामने प्रेजेंट करने की कोशिश करी है। ये काफी फुल टाइम चार्ट है, 2006 के अराउंड से ये चार्ट चल रहा है और अभी 2020 के उसमें रेंज में पहुंचा है। अगर आप देखेंगे मैंने कुछ इंपॉर्टेंट लाइंस को मार्क करा है यहाँ पे है, अगर इसको नोट करेंगे 987 के पॉइंट के अराउंड पे इसका बेस रहा है 2006 में। और अगर आप देखेंगे जब मार्केट गिरी थी 2008 के क्रैश में, उसने उसी बेस को सपोर्ट लिया और वहीं से वापस पुल बैक करा। हाँ, और उसके बाद में काफी लंबे टाइम होराइजन तक, इनफैक्ट 2014 तक ये हजार से दो हजार नौ सौ और छप्पन के मार्क के बीच में बेसिकली एक ब्रैकेट्स में जनरली आपके स्टॉक्स की मूवमेंट होती है, तो वहीं पे आप देखेंगे एक ब्रैकेट पीरियड रहा है इसका जब इसने नौ सौ सत्तासी से दो हजार नौ सौ छप्पन का टाइम होराइजन निकाला, क्योंकि वहां पे हमेशा टच करता था वापस गिरता था। जब इस ब्रैकेट को इसने एक बारी सक्सेसफुली पार कर लिया तो एक फ्री फ्री रन इसकी रही लगभग आपके 4537 तक के लिए, मतलब 4537 का लेवल इसने इजीली क्रॉस करा था, हाँ, जो कि अराउंड टाइम था हमारा 2016 एंड और 2017 के बिगिनिंग के अराउंड में। और वहां से काफी अच्छी रन चली थी इसकी साढ़े सात हजार पॉइंट के पॉइंट तक के लिए, सात हजार तीन सौ अठहत्तर के अराउंड में है। और उस रन को इसने वहां पे टच करा और 2017 के मिड के बीच में वहां से डिप आया और वो कंटिन्यूअसली ये साइडवेज मूवमेंट रही डाउनवर्ड में। और अल्टीमेटली इसने दो मार्च में अपने पुराने पॉइंट 4537 के अराउंड पे ही ही टच करके सपोर्ट लिया और वापस पुल बैक रैली दिखाई है। और अभी इस रिसेंट मंथ के अंदर में ये मंथली चार्ट है, तो अगर आप देखेंगे इस मंथ में इसने अपने जो लास्ट पीक था 7300 के अराउंड का जो था आपका, इसको पार कर दिया है और 7601 के अराउंड में अभी करंटली चल रहा है। तो बेसिकली ये ब्रैकेट टू ब्रैकेट मूवमेंट होती है, आ, मतलब एक काफी लंबे टाइम इसने 900 से 2956 के बीच में टाइम पीरियड निकाला, जो कि लगभग लगभग आठ से दस साल का टाइम पीरियड था।
हाँ, उसके बाद में इसने लगभग डेढ़ साल कंटिन्यूसली भागा और एक अच्छे ब्रैकेट को पार कर लगभग डबल से ऊपर रेंज में गया। फिर एक अच्छे पीरियड के मतलब 4500 से 7000 के बीच में इसने लगभग अगले तीन साल बिताए और अब यहाँ से दोबारा आगे भागने के लिए रेडी है। तो ऐसे में जो mid cap Nifty mid cap 150 है डेफिनेटली वर्थ करता है आपके रिव्यू करने के लिए। मिड कैप के अंदर ऑलरेडी आप काफ़ी अच्छी रैली है, तो आप यहाँ पे पॉइंट में पार्ट बन सकते हैं। अगर आप इसकी लॉन्ग टाइम होराइजन में भी परफॉर्मेंस देखेंगे तो अगर आप हज़ार पॉइंट से अगर सात हज़ार छः सौ के अराउंड मतलब लगभग सात हज़ार पॉइंट की इसकी रैली चली है पिछले चौदह साल के अंदर में, तो आप देखेंगे हर दो साल में आपके पैसे को डबल कर रहा है ये फंड। तो इसमें जितना थोड़ा सा टाइम ज़्यादा देना पड़ेगा क्योंकि काफ़ी टाइम ये कंसोलिडेट होता है और एक टाइम पे जब भागता है तो काफ़ी अच्छी रन होती है। तो मैं जिस तरह से आपको दिखाना चाहता था कि 2006 से लेकर 2014 के बीच में बहुत ज़्यादा इसने अपसाइड नहीं दी, लेकिन जब इसका एक अच्छा टाइम आया तो 2014 से 2017 के बीच में ही इसने काफ़ी अच्छा मतलब 5000 पॉइंट की मतलब ढाई तीन गुना से ऊपर आपको एकदम से कमा के दिया और उसके बाद थोड़ा डिप है, लेकिन अब ये एक ब्रेकआउट लेवल पर है। इस ब्रेकआउट पर आप एक उम्मीद कर सकते हैं ये आने वाले टाइम पे अच्छा कर सकता है। जिस तरह से गवर्नमेंट की सब तरह से सपोर्ट मिल रहा है मेड इन इंडिया के लिए, तो वहां पर ये मिड कैप कंपनीज के लिए काफी अच्छी अपॉर्चुनिटीज हैं। अब सीधा बात करते हैं कौन सी वो कंपनियां हैं 150 कंपनी जो मिड कैप के अंदर में आती हैं। मैं एक लिस्ट बहुत फास्ट फॉरवर्ड कर सक करता हूं आपके सामने से, जिसमें आप देख सकते हैं कौन सी कंपनी है। तो ये एक पहली पहला पार्ट है जिसके अंदर मैं थर्टी फोर फिफ्टी वन कंपनीज मैंने आपको एक, एक शॉर्ट में दिखा रहा हूँ। हमारे Raja Apollo, Ashok Leyland, Navin fluoride, solar industry, Sumitomo motor, Tata chemical, Jubilant food work, Kansai Nerolac, Rajesh export, Relaxo footwear, मतलब एब्सोल्यूट ग्रेट नेम्स हैं यहाँ के अंदर में। फिर आप देखेंगे Zydus wellness, housing development, housing and urban development corporation, JM financial, Fortis health care, ABB India, इस तरीके के नाम है यहाँ पे। Polycab India, SRF, SKF, Coforge, Ajanta pharmaceuticals, oil oil India limited, Tata power, Torrent power, Torrent power, three M India, Adani enterprise. मतलब अल्टीमेटली जो भी नाम आपको मार्केट में चलते हुए दिखाई देंगे वो सारे नाम यहाँ पे अवेलेबल हैं। ये एक लिस्ट थी मोटा मोटा आपको बताने के लिए कि निफ्टी 150 के अंदर में, मिड कैप 150 के अंदर में अल्टीमेट कंपनीज है, है तो यहाँ पे आप समझ सकते हैं। अब इसके बाद आता है फंड का क्या नाम है। फंड का नाम है Motilal Oswal Nifty mid cap 150 index. देखिए, मैं मोतीलाल ओसवाल के लिए कोई स्पेसिफिकली ये बैकिंग नहीं देना चाहता कि भाई ये बहुत ही अच्छा फंड फंड हाउस है। एक बताना चाहते हैं कि इन्होंने लास्ट ईयर के अराउंड पे आपके काफी सारे इंडेक्स फंड को लॉन्च करा, क्योंकि ज्यादातर इंडेक्स फंड अगर आप मार्केट के अंदर में देखेंगे तो निफ्टी 50 या सेंसेक्स को ही कवर करते हैं, और जबकि मोतीलाल ओसवाल ने निफ्टी 50 ही सेंसेक्स के अलावा आपके जो बाकी सारे इंडाइसिस है, small cap indices, mid cap indices, bank Nifty को ट्रैक करने के लिए इंडेक्स फंड लॉन्च करे, लास्ट ईयर के अराउंड में ज़्यादातर की लॉन्चिंग है, तो इस फंड को आप कंसिडर कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए क्योंकि ये इंडेक्स फंड है तो फंड मैनेजर को डायरेक्टली काफ़ी एक्टिवली काम नहीं करना, इसलिए एक्सपेंस रेशो आपको काफ़ी कम दिखेगी। 0.38 के अराउंड में आपको एक्सपेंस रेशो दिखाई देती है। एनएवी 13.43 के अराउंड में चल रही है। फंड साइज देखेंगे 69.98 करोड़ का, काफ़ी बिगिनिंग स्टेज है, है तो उस हिसाब से अगर आप देखेंगे तो काफ़ी कम लगेगा, लेकिन आप इसको समझ सकते हैं हाई रिस्क कैटेगरी के अंदर में ये आता है क्योंकि मिड कैप कंपनीज के अंदर में है। और उसके अलावा इसका एक जो नेगेटिव पोर्शन रहता है कि 150 स्टॉक्स हैं आपके पोर्टफोलियो के अंदर में। अगर आपके 50 से 70 स्टॉक भी अच्छा करते हैं, 50-70 नहीं भी करते हैं, तो फिर ओवरऑल जो रिटर्न्स है वो उस तरह से भाग नहीं पाते जिस तरह से आप चार्ट में मूवमेंट देख पाएंगे। लेकिन जिस तरह का टाइम चल रहा है तो अगले एटलीस्ट एक से डेढ़ साल के लिए आप इस फंड पे लगा सकते हैं जहां पे आपको अच्छी रिटर्न्स मिल सकती है। अब रिटर्न्स की मैं बात कर रहा हूं तो यहाँ पे देखेंगे आप एब्सोल्यूट टर्म्स में अगर इसके रिटर्न्स देखते हैं, अगर आपने स्पेसिफिक डेट्स पे पैसा लगाया होता तो मैं सीधा वीडियो को शॉर्ट रखते हुए एक साल के टाइम होराइजन में 22% के रिटर्न आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और एक साल मतलब लास्ट ईयर सितंबर के अराउंड में था तब 27% के रिटर्न्स इसने एनुअलाइज बेसिस में आपको दी थी। अगर मैं एसआईपी रिटर्न्स की बात करता हूं तो अभी क्योंकि एक साल का टाइम होराइजन निकाला तो एब्सोल्यूट टर्म में 29%, लेकिन एनुअलाइज टर्म के अंदर में 59.61% के रिटर्न दिए। जैसा मैं हर बार ही बताता हूँ, एसआईपी मोड के अंदर में एनुअलाइज इसलिए करना पड़ता है क्योंकि पहले हज़ार अगर आप हज़ार हज़ार रुपये करके बारह हज़ार लगाते हैं, पहले हज़ार ने बारह महीने काम करा, लेटेस्ट हज़ार ने आपके लिए एक महीना भी काम नहीं करा, तो इस तरह से उसमें जो ओवरऑल रिटर्न्स आपको मिलती है तो उसको एनुअलाइज करा जाता है। अब इसके बाद बात आती है किस तरह से इस फंड ने परफॉर्मेंस दी है आपके स्पेसिफिक इंडाइसिस जैसे निफ्टी 50 या निफ्टी 100 के कंपैरिजन करते हैं तो 2020 में क्वार्टर, क्योंकि एक साल पुराना ही फंड है तो हम इसको क्वार्टर ऑन क्वार्टर अगर इसकी परफॉर्मेंस को चेक करें तो देखिए क्वार्टर वन सबका खराब रहा था जब वो आपका जो जनवरी से मार्च तक का टाइम होराइजन था, मार्च में मार्केट अपने डिप साइज पे थी, तो यहाँ पे 27% का डिप इस फंड ने दिखाया, निफ्टी 50 ने 29 और निफ्टी 100 ने 28% का डिप दिखाया था। अगर क्वार्टर टू की बात करता हूं तो देखिए सबसे अच्छी परफॉर्मेंस इसी फंड की है 27% है, बाकी दो 24% है। क्वार्टर थ्री के अंदर में लगभग 14% के रिटर्न्स इसने दिए, जबकि बाकी दोनों जो है 7% के अराउंड की आपको रिटर्न्स दे रहे थे। क्वार्टर फोर में 15% की रिटर्न्स है, जबकि बाकी दो की रिटर्न्स भी अप्रोक्सीमेटली बराबर है। ओवरऑल अगर मैं एक साल की परफॉर्मेंस देखता हूं तो ये 21% के रिटर्न्स देते हैं और बाकी दो की अगर रिटर्न्स की परफॉर्मेंस देखें तो 7.81% के अराउंड में जाती है। तो इस फंड ने काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी है, है इस टाइम होराइजन के अंदर में, तो आप इसको देख सकते हैं अगर अपने अच्छे टाइम पे काम करें तो किस तरह से परफॉर्मेंस दे सकता है। अगर मैं इसके एग्जिट लोड की बात करूं तो यहाँ पे एक एक परसेंट का एग्जिट लोड है वो भी सिर्फ पंद्रह दिन के लिए एप्लीकेबल है। पंद्रह दिन के बाद अपने पैसे को आप कभी भी निकाल सकते हैं। अब टैक्स रेट की बात आती है तो इसमें स्पेसिफिक बहुत सिंपल है, जैसे आपके इक्विटी के अंदर में लगता है सेम रहेगा। एक साल से पहले अगर आप निकालते हैं तो आपको शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन लगेगा जो कि फिफ्टीन परसेंट का, और एक साल के बाद में टेन परसेंट का कैपिटल गेन आपको लगता है। और इसके अलावा एक साल के अंदर अगर आपकी एक लाख से कम की ये अगर अर्निंग आपने करी है यहाँ पे तो आपको वो कोई भी टैक्स देने की ज़रूरत नहीं है। इस तरह से आप इस फंड को यूटिलाइज कर सकते हैं। एक अच्छा फंड है। बस इसका एक ही जो नेगेटिव पॉइंट जो मुझे लगता है कि यहाँ पे एक सौ पचास स्टॉक्स का एक पोर्टफोलियो बनाया है, जितना बड़ा बुके होता है उतना ज़्यादा सब लोगों का कंटिन्यूअसली कमा के देना एक थोड़ा सा ट्रिकी एक सिनारियो हो जाता है, क्योंकि किसी भी फंड को डेढ़ दो परसेंट से ज़्यादा की वेटेज नहीं मिल पाती है। वो एक शॉर्ट कमिंग है इस MUTUAL FUND के अंदर। अगर आप इन्वेस्ट करने वाले हैं तो इस चीज़ को कंसिडर करके चलें हैं और अगले एक से डेढ़ साल में यहाँ पे आप काफ़ी पॉजिटिव मूवमेंट्स देख सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.